आल इंडिया मजली से इतिहदुल मुस्लिमीन AIMIM के प्रमुक असदुद्दीन ओवैसी ने रविवार को कॉंग्रेस सांसद राहूल गांधी को आगामी लोकसफ़ चुनाओं में वाइनाट से नहीं बलकि हैदराबाद से चुनाओं लड़ने की चुनाओं लड़ने की चुन मती दे रहा हूं कि वह वाइनाट से नहीं बलकि हैदराबाद से चुनाओं लड़ने आप बड़े-बड़े बयान देते रहते हैं मैदान में आते हैं मेरे खिलाफ लड़ते हैं कॉंग्रेस के लोग बहुत कुछ कहेंगे लेकिन मैं तैयार हूं उन्होंने आगे कहा कि बा राहूल गांधी ने तेलंगाना के तुक्कु गुड़ा में विजय भैरी सभा में बोलते हूँ कहा था कि भारती जंता पार्टी भारत राष्ट समीती और AIMIM तेलंगाना में एक साथ काम कर रहे हैं और उनकी पार्टी इस्तिकड़ी के खिलाफ लड़ रही है इस दोरान अवैसी ने महिला अरक्षन को लेकर भी निशाना साथ हा उन्होंने कहा कि कॉग्रेस समाजवादी पार्टी और लालू यादव की पार्टी आरजेडी के नेता सांसद में मुसल्मानों का नाम लेने से रड़ते हैं मैं खड़ा हुआ और कहा कि मुसलिम और OBC महिलाओं को भी आरक्षन मिलना चाहिए मैं मुझसे कहते रहते हैं कि मैं महिलाओं के खिलाफ हूँ लेकिन सच्छा यह है कि आप महिलाओं OBC और मुसल्मानों के खिलाफ हैं प्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली